सो हेलो एवरीवन, मेरा नाम Mit and one second back welcome to our YouTube channel. So guys, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपने PayPal अकाउंट में अपने बैंक अकाउंट को कैसे लिंक कर सकते हो, अपने PayPal में अपने बैंक अकाउंट को कैसे जोड़ सकते हो। Because guys, आप किसी ऐसे वेबसाइट पे काम करते हो जो आउट ऑफ कंट्री से है और वहां से आपको अपने PayPal अकाउंट में पैसे को भेजते हैं, तो उस पैसे को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कराने के लिए, यानी कि PayPal अकाउंट के पैसे को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कराने के लिए हमें अपने PayPal अकाउंट में अपने बैंक अकाउंट को ऐड करना होगा, जोड़ना होगा। तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको यही बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने PayPal अकाउंट में अपने बैंक अकाउंट को जोड़ सकते हो। तो आज का ये वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखना और साथ ही साथ चैनल पे पहली बार दर्शन दे रहे हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर देना, because आपको इस चैनल पे इसी तरह से नॉलेजेबल कंटेंट मिलते रहते हैं। चलिए गाइस, आज की इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
PayPal में अपने बैंक अकाउंट को ऐड करने के लिए यहाँ से आपको अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे आ जाना है और क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। Then यहाँ पे सर्च बार में सर्च करना है PayPal एंड PayPal सर्च करने के बाद आपके सामने जो पहला वेबसाइट आएगा PayPal का और ऑफिशियल वेबसाइट, सिंपली से आपको उस पर क्लिक कर देना है। एंड उस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे लॉगिन वाले बटन पे क्लिक करना है। एंड जैसे आप लॉगिन वाले बटन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको आईडी और पासवर्ड डाल के यहाँ पे लॉगिन हो जाना है। आपने जिस समय PayPal अकाउंट बनाया था, जो ईमेल आईडी और पासवर्ड सेट करा था, वही ईमेल आईडी और पासवर्ड यहाँ पे आपको डालना है और यहाँ पे लॉगिन हो जाना है। एंड गाइस, जैसे आप लॉगिन हो जाओगे उसके बाद यहाँ पे आपका PayPal अकाउंट जो ओपन हो जाएगा। एंड PayPal अकाउंट में अपने बैंक अकाउंट को ऐड करने के लिए यहाँ पे जो थ्री लाइन का ऑप्शन दिख रहा है, तो सिंपली आपको थ्री लाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड गाइस, थ्री लाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा पे एंड गेट पेड्स का, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। एंड इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक और इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा बैंक्स एंड कार्ड्स का, तो सिंपली आपको बैंक्स एंड कार्ड्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड जैसे आप इस पर क्लिक कर दोगे तो आपको यहाँ से थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है। एंड नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा link a new bank account का, तो सिंपली से आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है, because आपको बैंक अकाउंट लिंक करना है। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा पेज आ जाएगा, तो सिंपली से आपको यहाँ पे फर्स्ट वाले बॉक्स में अपने बैंक अकाउंट का आईएफएससी कोड डालना है एंड सेकंड वाले बॉक्स में आपको अपने बैंक अकाउंट का नंबर डालना है। तो यहाँ से बैंक अकाउंट का नंबर और आईएफएससी कोड डालने के बाद यहाँ पे आपको लिंक योर बैंक पे क्लिक कर देना है। लिंक योर बैंक पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ पेज लोड होगा और आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर PayPal कंपनी वालों की तरफ से आपके बैंक अकाउंट में दो स्मॉल डिपॉजिट किया गया है, यानी कि आपके बैंक अकाउंट में PayPal की तरफ से दो बार पैसे भेजे गए हैं छोटे अमाउंट में, डेढ़ रुपया से कम करके। तो वही डेढ़ रुपया से कम करके जो आप, आपके बैंक अकाउंट में अमाउंट भेजे गए हैं वही अमाउंट आपको इन दोनों बॉक्स में डालना होगा। तो उसके लिए आपको अपने बैंक का स्टेटमेंट चेक करना होगा, यानी कि हिस्ट्री चेक करना होगा कि कितना कितना रुपया करके आया है। तो यहाँ से मेरा बैंक जो है यूको बैंक है, तो यहाँ से मैं अपने यूको बैंक का स्टेटमेंट चेक कर लेता हूँ। तो इसी तरह से आपको भी अपने बैंक का स्टेटमेंट चेक करना है, जिस प्रकार का आपका बैंक है उसी तरह का आपका भी स्टेटमेंट आपको बैंक का चेक कर लेना है। तो यहाँ से मैं अपने बैंक का स्टेटमेंट चेक करने के लिए UCO M passbook app open कर लेता हूँ और यहाँ से मैं देखता हूँ कि मेरा स्टेटमेंट में कितना कितना रुपया करके आया है। तो गाइज, यहाँ पर मैंने अपने बैंक का स्टेटमेंट ओपन कर लिया और यहाँ पे आप भी देख सकते हो मेरे बैंक खाते के अंदर सच में दो स्मॉल डिपॉजिट हुआ है। पहली बार हुआ है एक रुपये पंद्रह पैसे और दूसरी बार हुआ है एक रुपये छह पैसे।
तो यही अमाउंट मुझे उन दोनों बॉक्स में डालना होगा, तभी मेरा बैंक अकाउंट कंफर्म होगा। तो यहाँ से मैं अपने क्रोम को ओपन कर लेता हूँ और पहली वाले बॉक्स में मुझे डालना है एक रुपये पंद्रह पैसे और दूसरी वाले बॉक्स में यहाँ से मैं डाल लेता हूँ एक रुपये छः पैसे। एंड डालने के बाद यहाँ पे आपको कंफर्म वाले बटन पे क्लिक कर देना है। एंड जैसे आप कंफर्म वाले बटन पे क्लिक कर दोगे तो आपका PayPal अकाउंट में आपका बैंक अकाउंट ऐड हो जाएगा, आपके PayPal अकाउंट में आपका बैंक अकाउंट लिंक हो जाएगा।
और यहाँ पर आप स्टेटस में भी देख सकते हो मेरा बैंक अकाउंट कंफर्म हो चुका है। अब जब भी कभी आपके PayPal अकाउंट में पैसा आएगा तो वो ऑटोमेटिक से पैसा आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा।
तो इस तरह से आप अपने PayPal में अपने बैंक अकाउंट को जोड़ सकते हो, अपने बैंक अकाउंट को ऐड कर सकते हो। सो I hope आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी और वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।